यानी कि यस बैंक में ये सब तो हो रहा है, लेकिन आगे क्या है, इसकी एक रास्ता लंबा होता है, ध्यान रखना सर। आपको बहुत दूरी तय करनी पड़ती है अपनी जिंदगी के लिए, तो उसका रास्ता, उसका समय लंबा होगा सर। ध्यान से एक महीने में ऐसा क्या हो जाता है कि हमारी जो मनोस्थिति है वो चेंज होती रहती है। नमस्कार, मैं स्वागत करता हूं आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है sarthak bazar se। और आज बात करेंगे सर I D B I bank की और बात करेंगे सर यस बैंक की। सर इन सब की बात करने से पहले आपको एक चीज बता दूं मैं सर कि जब हम कोई शेयरों को रख रख के ना थक जाते हैं और उसमें अपना जो नज़रिया है वो फिर निगेटिव बना लेते हैं, और शुरुआत में जब उस शेयर को हम रखते हैं ना तो हम उसको बहुत ऊपर की तरफ रखते हैं। हमारा ये व्यू होता है जब हम कुछ शेयर को खरीदते हैं सर। तो फिर अचानक से एक महीने में ऐसा क्या हो जाता है कि हमारी जो मनोस्थिति है वो चेंज होती रहती है। ये सब साइकोलॉजी का काम होता है, इसको आपको समझना पड़ेगा। जैसे जैसे महीने बीतते जाएंगे आपका शेयर प्राइस धीरे धीरे नीचे की तरफ आता रहेगा और वो बिंदु आपको उसलिए बनता नजर आ रहा है, उसलिए उभरता नजर आ रहा है कि आप उस शेयर से एग्जिट कर लें सर। ये मैं क्यों कह रहा हूं, क्योंकि सच का रास्ता लंबा होता है, ध्यान रखना सर। आपको बहुत दूरी तय करनी पड़ती है अपनी जिंदगी के लिए, तो उसका रास्ता, उसका समय लंबा होगा सर, ध्यान रखना। भगवान राम ने भी चौदह वर्ष का वनवास काटा था सर, लंबा रास्ता था। जितने भी आविष्कार हुए हैं सब के सब एक दिन में नहीं हुए हैं, सालों में हुए हैं, लंबा रास्ता था सर। आप स्कूल में पढ़ने गए हो और आपने फिर डिग्री प्राप्त करी, बहुत लंबा रास्ता था सर। आप अब नौकरी को ज्वाइन करोगे, उसकी तैयारी करोगे, लंबा रास्ता है सर। तो शेयर मार्केट फिर शॉर्ट टर्म में हमने इसको लेकर क्यों उलझ गए हैं? शॉर्ट टर्म होता है, जहां जहां आप प्रॉफिट लेना चाहते हो वहां शॉर्ट टर्म है सब, लेकिन लॉन्ग टर्म प्रॉफिट वाला आपको जिंदगी में सक्सेस करके जाएगा। मेरा कहने का मतलब ये है सर। तो बात करते हैं सर I D B I bank की, और I D B I bank की इसलिए बात करेंगे सर कि अगले महीने से इसकी प्राइवेट की जो बोलियां है ना आमंत्रित की जाएगी, प्रारंभिक बोलियां आमंत्रित की जाएगी सर। आपको एक चीज और बता दूं कि शुक्रवार के दिन निर्मला सीतारमण जी ने एक पिक्चर क्लियर कर दी है कि विनिवेश का मतलब ये नहीं है कि किसी बैंक को, किसी कंपनी को, सरकारी को बंद करना, बल्कि उनका विनिवेश का मतलब ये है कि उस कंपनी में सर अच्छी दृष्टि से काम होना और जिस तरह से पेशेवर कंपनियां काम करती हैं उस तरह से सरकारी कंपनियों में काम होना और उसकी उन्नति होना, ये उनका निजीकरण का एक अपना व्यू है। वो कोई भी कंपनी को बंद करने के उद्देश्य से निजीकरण नहीं दे रहे हैं। ये पॉजिटिव संकेत सर आपको दर्शा रहा है। उन्होंने ये भी कहा है कि वो उनके हाथों में कंपनियों को देंगे जो उस कंपनी को चलाने में सक्षम होगी, उस कंपनी को चला सके और वस्तुओं का उत्पादन कर सके। ये एक पॉजिटिव न्यूज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के बयान से आ रही है, जो आपको बता रहे हैं कि जल्दी से जल्दी I D B I bank जरूर से जरूर प्राइवेट होने वाला है। और आपको एक चीज और बता दूं सर मैं, निवेश और सार्वजनिक संपत्ति प्रबंधक विभाग यानी कि दीपम सर अमेरिका की एक यात्रा में है, रोड शो में है, वहां पर वो निवेशक ढूंढ रहा है सर, और अन्य निवेशकों के साथ बैठक होकर इस पे जल्दी से जल्दी निर्णय आने वाला है, ये मैं आपको बता दूं। एक चीज और बता दूं सर मैं कि मुझे ना तो इंडियन ओवरसीज बैंक प्राइवेट होते दिख रहा है, ना सेंट्रल बैंक ऑफ प्राइवेट होते हुए दिख रहा है, क्योंकि इन्होंने एक अपनी आधा दर्जन से जो कंपनी निजीकरण करेंगे, निवे विनिवेश करेंगे, उसकी एक लिस्ट निकाली है। उसके अंदर तो सर मुझे कहीं भी I D B I bank और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया हाल ही में प्राइवेट होते की दिशा में नहीं दिख रहा है। उसके अंदर sir H L L life care, जिसे सर अडानी जी भी खरीदने की चाह में है, और अपना I D B I bank और अदर भी है, मैं लिस्ट इसके अंदर आपको डाल दूंगा। तो सर एक निर्णय हमें ये दिख रहा है कि जल्दी से जल्दी I D B I bank private होने वाला है। और आपको पहले भी पता था सर, कनाडा के जो अरबपति हैं, जो इंडिया में जन्मे हैं, उनकी दिलचस्पी भी सर I D B I bank को लेने में, कुछ हिस्सा लेने में बनी हुई है। तो सरकार सबसे पहले उसे ही विनिवेश करेगी जिसमें उनका ज़्यादा स्टेक है, और सबसे ज़्यादा स्टेक सर मैं आपको बता दूं I D B I bank में है, एल आई सी और हमारी सर केंद्र सरकार का। तो सारी सिचुएशन को देखिए कि I D B I bank आने वाले दिनों में आपको बोलियां लगाता हुआ नजर आएगा, और रोड शो भी अमेरिका में हो रहा है, इसको भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, और अन्य निवेशकों से साथ बैठक भी होगी, इसको भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और एक ध्यान और रखना पड़ेगा कि विनिवेश का मतलब ये नहीं है कि कंपनी को या बैंकों को बंद करना, बस इस न्यूज को आपको पकड़ना है सर। तो बात करते हैं सर यस बैंक की, और यस बैंक की एक न्यूज निकलकर कल आई है और उसमें कहा गया है कि यस बैंक ने ऊंचाई का रास्ता क्यों नहीं तय किया, कदम क्यों नहीं बढ़ाए शेयर प्राइस को ऊपर करने में, क्यों शेयर प्राइस इसका नहीं भागा और इसने क्यों हल्के में नया बोर्ड गठन जो यस बैंक कर रहा है उसकी न्यूज से क्यों इसके शेयरों में उछाल नहीं आया। तो इसका एक रास्ता ये भी है सरकार की जो कमजोर स्थिति है उसे देखते हुए, और एक पंक्ति और लिखी गई है कि आगे क्या है, यानी कि यस बैंक में ये सब तो हो रहा है लेकिन आगे क्या है, इसकी एक दिशा में बैंक अपना काम करता जा रहा है। तो आपको ये समझना है कि बैंक में जो न्यूज आ रही है वो आ रही है, लेकिन बैंक में उस स्तर पे काम नहीं हुआ है जिस स्तर पे इस प्राइस को ऊपर भागना पड़ेगा। तो सारी न्यूज का मतलब यस बैंक का यही है जो कल के द्वारा आपको दिखाई गई है। सर मैं फिर कह रहा हूं कि यस बैंक में छोटी मोटी उछाल और छोटे मोटे गिरावट से विचलित मत हो जाओ। अपने को अगर अमीर करना है तो रास्ता लंबा है सर। झुनझुनवाला जी भी जब पांच हजार रुपये लगाकर शेयर मार्केट में उतरे थे, उनको पता था कि वो आज सबसे बड़े बन जाएंगे, लेकिन उन्होंने सीधे तरीके से काम करना शुरू करा, सच्चे तरीके से काम करना शुरू करा। और सच्चा मैंने कहा था कि वो ही बनेगा जो अच्छे से अपने वर्क को करता होगा। तो अचानक से तो झुनझुनवाला जी बिल्कुल अमीर नहीं बने थे, लंबा रास्ता था। तो यही चीज़ें बता रहा हूं कि यस बैंक का भी लंबा रास्ता है और इस रास्ते को हमें स्टेप बाय स्टेप जरूर से जरूर हमें इसको कवर करना पड़ेगा और बिल्कुल शांति से यस बैंक में हमें आराम करना पड़ेगा। और I D B I bank को अपनी रडार पर रखो सर, अगले महीने से इसकी बोली बोलने जा रही है। चींटी को आटा दीजिए, गाय को रोटी दीजिए, अपने बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार कीजिए, क्योंकि बच्चे ही आपकी मासूमियत से किस्मत पलटेंगे। तो फिर मिलेंगे आपसे नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए नमस्कार।